तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे और खुश होंगे। इस वीडियो का टॉपिक है कंपाउंडिंग। कंपाउंडिंग से बहुत से लोगों को प्रॉब्लम है, तो कंपाउंडिंग के ऊपर बात करेंगे क्योंकि काफ़ी लोग ऑप्शन उठाते हैं, इस पर ऑब्जेक्शन उठाते हैं कि बोलते हैं कि कंपाउंडिंग एक मतलब ठीक चीज़ नहीं है, इसमें नुकसान हो रहा है लोगों का या लोग लोग इसमें दिक्कत में है, मतलब कि पैसे का नुकसान होता है। और अगर ऐसी चीज़ है और अगर आपको ऐसा लगता है तो इस वीडियो को ज़रूर देखें, इसको अच्छे ध्यानपूर्वक देखना। और जो व्यक्ति इच्छुक ना हो वो वीडियो छोड़ के जा सकते हैं। और एक चीज़ की कंडीशन भी रखूँगा इस वीडियो में कि इस वीडियो पर 200 लाइक आने चाहिए। अगर 200 लाइक इस वीडियो पे नहीं आए ना तो इसके बाद एक भी वीडियो कभी भी अपलोड नहीं होगा, कभी भी वीडियो नहीं डलेगा। 200 लाइक्स, ठीक है, क्योंकि आज तक मैंने कभी नहीं बोला। आप लोगों को भी पता है कि वीडियो को लाइक करो या सब्सक्राइब करो चैनल को, ऐसे में कोई बकवास नहीं करता है। पर इस वीडियो को इम्पोर्टेंट है कि आपको 200 लाइक तो देने ही पड़ेंगे। अगर 200 लाइक नहीं देना चाहते तो मत दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, पर वीडियो इसके आगे आएगा भी नहीं फिर कभी। कई लोगों ने करके देख लिया कंपाउंडिंग, आज तक कोई भी व्यक्ति इससे पैसा नहीं कमा पाया, कुछ ऐसा बोलते हैं लोग। पर इसके कई लोग ऐसे हैं जिनके प्रूफ्स वगैरह आप लोग देख भी चुके होंगे कि कंपाउंडिंग से कितना अच्छा प्रॉफिट बनता भी है। अपनी गलती का दोष किसी अन्य व्यक्ति पे थोप देने से कोई भी इस बात का डिस्कशन या हल नहीं हो पाता है। एक चीज़ सबसे पहले हमें समझनी पड़ती है कि क्या हम उस चीज़ों के लायक होते हैं जो हम काम करते हैं। आप जो भी चीज़ें करते हो, क्या आप उन चीज़ों के मतलब उसको डिजर्व करते हो, उसके लायक होते हो? आप कोई भी व्यक्ति है, सबसे पहले अपना लालच आगे लेके आ जाते हो, आगे लालच को लेके आते हो और सबसे पहले एक ही काम करते हो, क्या करते हो कि शॉर्टकट ढूंढते हो। और शॉर्टकट ढूंढने में आपको सिर्फ एक ही चीज़ मिलती है, वो ये चीज़ मिलती है कि आप शॉर्टकट के ज़रिए बहुत जल्दी पैसा कमाना चाहते हो। और पैसा कमाना कोई ऐसे हंसी खेल की बात नहीं है, कोई भी ऐसी एक शॉर्टकट नहीं है। पैसा कमाना कोई शॉर्टकट नहीं है। अगर ऐसे किसी को पैसा मिल जाता तो इस दुनिया में अक्सर बहुत से लोगों के पास पैसा होता। इस लाइफ में आपको ये पूरा डिक्लेयर करना चाहिए, आपको ये पूरा क्लियर करके चलना चाहिए कि आप किन चीज़ों को डिजर्व करते हैं। मतलब क्या आप उस पैसे की अहमियत या पैसे को संभालने लायक आपके अंदर हुनर या जज्बा ऐसा है? इन चीज़ों को सबसे पहले आपको नोटिस करना चाहिए, ना कि डायरेक्शन को बदलो। डायरेक्शन ऐसे नहीं बदलनी पड़ती है कि आपने किसी ने बोल दिया कि ये चीज़ इसमें वर्क नहीं करती, आपने ट्राई किया, अगर आपके लिए वर्क नहीं करती, मान लीजिए कि 100 लोग हैं और 100 लोग में से पंचानवे लोगों के लिए यहाँ से मतलब पेमेंट पैसा नहीं मिल पा रहा है, मतलब अपनी कमा नहीं पा रहे हैं। मान लीजिए कि 100 में से पंचानवे परसेंट लोग इसमें पैसा नहीं कमा पाए, तो फिर उन पंचानवे परसेंट लोग वो दोबारा किए क्यों? उन पंचानवे परसेंट लोगों को ये काम छोड़ देना चाहिए था।
उनको ये चक्कर शॉर्टकट भूल जाना चाहिए था, पर क्यों नहीं भूले? उनमें से एक भी व्यक्ति नहीं रुका, एक भी व्यक्ति नहीं रुकता है और दोबारा से फिर वो वही चीज, वही सर्कल स्टार्ट कर देता है, वही डायरेक्शन में फिर से आ जाता है। आप कोई भी स्ट्रेटेजी लगा लो, कोई भी तरीका आजमा लो, कोई भी सिस्टम से कर लो, कोई भी तरीके से कर लो, यानी जिस तरीके से भी कर लो, जब तक आप उसकी अहमियत या उसके काबिल नहीं होते हो, जब तक वो चीज़ आप हासिल नहीं कर पाते हो। आपको पैसे की देखो नीड हर किसी को है, आपको है, मुझे है, इस दुनिया के हर व्यक्ति को है, क्योंकि पैसे से क्या क्या हो सकता है आप सब जानते हो, क्योंकि पैसा इंपॉर्टेंट है। अपन ऐसा भी नहीं बोल सकते कि इंपॉर्टेंट नहीं है, पर वो है इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगर ये पैसा इंपॉर्टेंट नहीं होता तो ना ही आज मैं वीडियो बना रहा होता, ना ही आप वीडियो देख रहे होते, और ना ही आज ये दुनिया का सिस्टम चल रहा होता। क्योंकि हर चीज़ एक नीड पे डिपेंड होती है, हर इंसान की ज़रूरतें होती हैं। आप लोगों को लगता है कि इन लोगों ने पैसा कमाया या उन लोगों ने पैसा कमाया या उन लोगों ने पैसा कमाया, तो आप उसके जरिए शॉर्टकट में घुसते हो और शॉर्टकट में जाकर पहले ये देखते हो कि कौन क्या कर रहा है। आपको खुद पता है कि क्या आप ये जो वीडियोस देखते हो या किसके वीडियो देखते हो मुझे पता नहीं, ना मैं जानना भी नहीं चाहता। जिसके भी वीडियो देखते हो, क्या उसने आपके घर कोई बोर्ड लगा के रखा था? क्या उसने आपको कोई कॉल करा था? क्या उसने आपको पर्सनली आके बताया था कि ऐसा करो कि वीडियो देखो? किसी ने कुछ नहीं कहा ना, किसी भी व्यक्ति ने कुछ नहीं कहा, आप ही गए थे, यूं उठाया मोबाइल और खिटर पिटर सर्च करने लग गए कि इस चीज से पैसा कैसे कमाएं, कि इस चीज से पैसा कैसे कमाएं, जल्दी पैसा कैसे कमाएं, कि इन चीजों से उन चीजों से किन किन चीजों से पैसा कमाएं। आपने ही सर्च किया था, फिर आपने ही वीडियोस देखे थे, फिर आपने ही उन पर ट्रस्ट किया था, फिर आप ही उसमें प्रॉफिट किए या लॉस किए, पता नहीं। तो ये चीज पहले आप अपने अंदर देखो कि क्या चीज दोष किन लोगों का है, दोष किन लोगों का है। कहीं रोड पर जाओ, गन्ने का ठेला यानी कि गन्ने का जूस मिलता है, वहां पे जाओ तो क्या वो आपको घर से बुला के लाता है कि दस रुपए का गन्ने का जूस पिए? क्या गन्ना वाला आपको घर से बुलाता है? आप ही रास्ते से जाते हो, ढूंढते फिरते हो कि कुछ ठंडा खाने पीने को मिल जाए, और आपको दिखा कि गन्ना का जूस मिल रहा है तो आप पहुंचे और एक गिलास लिया और पी लिया। अब दोष किसको देने लगोगे? अगर उसने नींबू सही से नहीं डाला, उसने नींबू सही से नहीं डाला, मान लो मान लो उसने नमक सही से नहीं डाला, मान लीजिए गन्ने का जूस अच्छा नहीं बना, आपको पिए में स्वाद अच्छा नहीं आया, अच्छा नहीं लगा, किसको दोष दे रहे हो? उस गन्ने वाले को या खुद को? आप ही गए थे उसके पास, उसके पास तो जो था उसने दे दिया, उसके पास जो सिस्टम था वो उसने उसमें डाल के दे दिया, उसके पास जो गन्ना था जिस प्रकार का था, जिस प्रकार का उसका रस था जो आपने पिया, उसने जो भी था उसने बना के दे दिया। आपको अच्छा नहीं लगा या आपको अच्छा लगा, ये आपके ऊपर मैटर करता है। तो किसी के ऊपर दोष क्यों लगाते हो कि कंपाउंडिंग यहां पे वर्क करती है यहां नहीं करती? मैं तो मानता हूं चलो नहीं करती, तो फिर करके ट्राई क्यों करते हो हर बार? कौन आपके हाथ पकड़ के ऐसे बोलता है कि ये कर लो वो कर लो? कोई नहीं बोलता भाई। जिनके लिए वर्किंग है वो करते हैं, जिनके लिए अननोन वर्किंग है तो वो नहीं करते। आपके लिए वर्किंग नहीं है तो आप मत कीजिए, ये काम ही मत कीजिए। कौन आपको जबरदस्ती बोलता है? क्या कोई आपको व्यवस्था करके देता है कि भाई ऐसा करो कि वैसा करो? कोई भी अपना वीडियोस अपलोड करता है, अपना एक्सपीरियंस शेयर करता है, उसको कोई चीज़ उसमें अच्छी लगी वो चीज़ों को लोगों को शेयर करता है, तो वो आपको लिए, आपको उससे दिक्कत क्यों हो रही है? हमें तो आपसे कोई दिक्कत नहीं हो रही, हमें किसी से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लोगों को दूसरों से दिक्कत बहुत होती है, क्योंकि इस दुनिया का रूल है ना, इंसान अपने दुख से दुखी नहीं है, दूसरे के सुख से दुखी है। कोई व्यक्ति अगर कुछ कर रहा है, कुछ अपना एक सिस्टम बनाए हुए है, वो चल रहा है, तो लोगों को बड़ी दिक्कत है कि भाई वो ऐसा क्यों कर रहा है। ये देखो ना कि आप क्यों कर रहे हो वैसा। आपको सही अगर उससे अच्छा फायदा होता है, उससे आप पैसे कमा पाते हो तो आप कीजिए, और अगर नहीं होता है तो उसको भूल जाइए, कोई अदर तरीका, तरीका ट्राई कीजिए, कुछ अलग कीजिए। ऐसा क्यों सोचते हो? कई लोग बोलते हैं कि भाई ये गलत है, वो गलत है, ये वो है, ये वो है। अरे आपके बोलने से कुछ नहीं होता भाई। कितने बार और, और कितने लोग ऐसे बोलते बोलते कहाँ गए पता नहीं। इन चीज़ों से मत, ये फालतू की चीज़ें हैं, ऐसे इनसे कुछ नहीं होता। किसी को फालतू के कमेंट कर देने से कुछ नहीं होता, किसी को फालतू की बात कर देने से कुछ नहीं होता। अपनी अपनी जगह पे सब सही है भाई। पहले आप देखो कि आप सही हो कि नहीं, आप अपनी जगह पे सही हो कि नहीं। दूसरे की गलती को निकाल रहे हो कि भाई उसने मुझे ऐसा बताया था, दूसरे की गलती को निकाल रहे हो कि उसने मेरे साथ ऐसा किया। अरे सबसे पहले गलती ये देखो कि आपने मौका क्यों दिया, आप, आपने किसी को ऐसा मौका क्यों दिया? सबसे पहला रीजन तो यही होता है। आपको किसी व्यक्ति को समझना चाहिए, आपको अगर उससे प्रॉफिट बनता है तो आपको उसको काम करना चाहिए। जब ऐसी कोई चीज़ें नहीं हैं तो इन चीज़ों में आपको नहीं पड़ना चाहिए। तो गलती किसकी हुई भाई, ये चीज़ देखो। और अगर फिर भी दिमाग में कीड़ा या भूसा भरा है तो वही क्या दिक्कत है, कमेंट करते रहो। ऐसे ही करते तो आ रहे हो सालों से, आज भी करते रहो और हमेशा करते रहोगे। भाई थोड़ा यूनिक सोच लो, कुछ अच्छा सोच लो, लाइफ के लिए अच्छा कर लो। कोई भी चीज़ वर्किंग है नहीं है वर्किंग, आप ट्राई कर लो। ट्राई करके आपको अगर लगता है, मान लीजिए भले ही किसी की गलती हो, आपकी है या दूसरे की है, आपको कोई चीज़ वर्किंग नहीं कर रही, उसको छोड़ दो। किसी भी चीज़ का एक बिस्किट, बिस्किट ले लिया, अब वो खा रहा हूँ, मेरे को अच्छा नहीं लगा, बगल वाले को अच्छा लगा, इसको अच्छा लगा, एक यानी दो लोगों को अच्छा लगा, तीन लोगों को अच्छा नहीं लगा। ये किस, किसका मैटर है? अपनी अपनी चॉइस है, अपना अपना स्वाद है, अपना अपना मत है, अपना अपना एक सुझाव है कि मेरे को तो भाई ऐसा लगा, आपको कैसा लगा? आपको वर्किंग नहीं लगा, कंपाउंडिंग अच्छा नहीं लगा, कंपाउंडिंग में कुछ नहीं होता, ठीक है भाई छोड़ दो। क्यों नहीं छोड़ते ऊपर? मेरे को तो अच्छी लगी, मैं तो करूँगा और मैं करता हूँ, मेरे लिए वर्किंग है, मैं कर रहा हूँ, आपके लिए वर्किंग नहीं है, नहीं कर, नहीं कीजिए। किसने ज़बरदस्ती करा? एक भी वीडियो उठा लो किसी के, किसी ने बोला कि करो कि नहीं करो। मैंने हर हमेशा यही बोला कि जो जिसके लायक है वही करे। अगर उसके लायक बनते हो या उसको कर पाते हो तो करो, अगर नहीं कर पाते हो तो क्यों कर रहे हो फिर भाई? अरे कौन करवा रहा भाई, हम लोग आते हैं, कौन आता है आपको करवाने के लिए?
कुछ चीज़ों को समझो, फिर लाइफ में सोचो, उसके बाद आगे बढ़ो। एक दुनिया की डायरेक्शन है, कई लोग लगे रहते हैं। क्या है, कुछ लोग ऐसे हैं जिनके अच्छे खासे फ़ोन फॉलोइंग है, वो लोग भी ठीक है, अच्छे तरीके से वीडियो बनाते हैं, लोगों को भी अवेयर करते हैं, समझाते हैं, अच्छी बात है, वो अपनी जगह सही है, पर दूसरे पर उंगली उठाते हैं, उनके पास कोई कंटेंट नहीं बचता, वो दूसरे पर उंगली ही उठाते रहते हैं कि भाई वो ऐसा है, वो उसने ऐसा किया, वो उसने किया। अरे भाई अपना काम कीजिए ना। क्या हम आपके काम में टांग अड़ाते हैं? क्या हम आपके बारे में बात करते हैं? जब हम किसी के बारे में बात नहीं करते तो कोई हमारे बारे में बात करे तो वही पागल है भाई, हम तो ये समझते हैं। हम तो देखो किसी से बोलते नहीं, हमें तो किसी से कोई मतलब नहीं, हम अपने काम में मस्त हैं, हमने किसी का कोई गलत नहीं किया, हमें किसी का डर नहीं। अगर हम करेंगे तो हमें डर होगा, और अगर किया होगा तो भाई दिखेगा वो भी। तो सबसे पहले अपने इम्पोर्टेंस दो, अपने आप को, अपनी अहमियत को समझो। किसी की कामयाबी देख के कभी किसी को जलना नहीं चाहिए। देखो इस दुनिया का सर्कल है कि हर कोई एक दूसरे पर डिपेंड रह, डिपेंड रहता है। जब आप छोटे थे आप अपने मम्मी पापा पे डिपेंड थे, आज आप बड़े हो गए होंगे तो आज आपके बच्चे आप पर डिपेंड हैं। ये सिस्टम चलता है। हम लोग आज वीडियोस बना रहे हैं, जो कुछ हमें आता है हम वो लोगों को बताते हैं, समझाते हैं। भविष्य में कुछ ऐसा होगा कि हो सकता है कि हम लोग वीडियो ना बनाएं या कोई और वीडियो बनाए, तो उसके पास जो भी एक्सपीरियंस होगा वो आपको बताएंगे। ये होता है कि नहीं, ये सर्कल है। तो आज भी जैसे कमेंट आप लोगों के आ रहे हैं, ऐसे कमेंट और लोग वहाँ उस समय दूसरे समय भी करेंगे। तो इन चीज़ों को देखो, कंपाउंडिंग अगर वर्किंग है या नहीं है ये डिस्कस आप करो। अगर आपको इससे प्रॉफिट नहीं होता है या पैसे नहीं कमाते हो तो ये चीज़ आज से ही भूल जाओ, आज से ही वीडियोस देखना बंद कर दो, इस इन चीज़ों से दूर कर जाओ, इन दलदल से बाहर निकल जाओ। किसी भी चीज़ में कोई भी बिजनेस है, देखो प्रॉफिट और लॉस का सीक्वेंस चलता रहता है। बिजनेस कर लो, कई बिजनेस भी फ्लॉप हो जाते हैं, उनमें पैसे का नुकसान होता है, कई ऐसे ऐसे बिजनेस होते हैं। हाँ, कई नौकरी जॉब्स ऐसी होती हैं कि प्राइवेट जॉब करते हो और किसी मालिक ने या आपके बॉस ने आपको निकाल दिया नौकरी से। तो देखो हर जगह नुकसान भी होता है, हर जगह फ़ायदा भी होता है। अब जिस जगह आपको फ़ायदा दिखे आप वो जगह अपनाइए, बिल्कुल जो आपको सही लगे। मान लीजिए आपको कंपाउंडिंग वर्किंग नहीं लगती है कि कंपाउंडिंग सही नहीं है, तो मत कीजिए ब्रो, बिल्कुल भी मत करना। कोई आपको फोर्स नहीं करता, कोई आपको नहीं बोलता। और आपको कोई और तरीका अच्छा लगता है जहाँ से आप कमा सकते हो पैसे, तो वहाँ से कमाइए, उस तरीके से कमाइए। ज़रूरी नहीं कि हमारे तरीके से कमाओ। हमें भाई जो चीज़ फिट जो चीज़ अच्छी लगी हमने वो की, जो हमें फ़ायदा दे गई हमने वो काम किया। आपको जो अच्छा लगे आप वो कीजिए। कोई भी ऐसा नहीं है कि आपको किसी तरह से आपको मोटिवेट करके आपको कहीं कुछ किया जा रहा है, तो ऐसा नहीं है। वो अगर आपको ऐसा लगता है तो आप अपनी दूरी बनाइए। बोलते हैं ना, कभी बस में बैठे हो, कोई डिप्पो में बैठे हो, तो उस पर लिखा होता है यात्रीगण ध्यान दें अपने सामान की सुरक्षा स्वयं करें। लिखा रहता है ना कि यात्रीगण ध्यान दें अपने सामान की सुरक्षा स्वयं करें। क्यों करें? क्योंकि आप अपनी हालत के जिम्मेदार होते हो। बस में बैठे हो, अपना सामान खुद देख के बैठो भाई, कोई ले जाए कुछ खो हो जाए तो कोई जिम्मेदार नहीं है। हम लोग अपना काम करते हैं, आप अपनी सुरक्षा का ध्यान स्वयं रखें कि आपको कहाँ फ़ायदा हो रहा है, कहाँ नुकसान हो रहा है। जहाँ आपको फ़ायदा हो रहा है वहाँ काम कीजिए।
तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा और आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद, क्योंकि मुझे उम्मीद भी है कि 200 से ज़्यादा ही लाइक मिलेंगे, क्योंकि मैंने बोला था तो लाइक तो आप करोगे ही। मैं जानता हूँ मेरे चाहने वाले भी बहुत हैं, जितने भी हैं बहुत हैं मेरे लिए तो, और आप सबकी दुआ से ही आज सब ठीक है। और काफ़ी लोगों ने भगवान से भी प्रार्थना की थी, उनको पता था कि भाई तबीयत ख़राब चल रही है कुछ, तो तबीयत ठीक हो गई है, नॉर्मली सब बुखार वुखार वगैरह था, जुकाम वगैरह ठीक हो गया है। बाकी बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, जो आप लोगों ने यहाँ तक वीडियो जो लोग देख रहे हैं उनका तहे दिल से शुक्रिया। तो जो लोग न्यू हों तो एक बात ध्यान रखें कि न्यू लोगों के लिए मेरी वीडियो नहीं है, जो प्रॉब्लम्स में फंसे हैं उनके लिए मेरे वीडियोस डलते हैं। तो चाहो तो नीचे कमेंट बॉक्स में फर्स्ट कमेंट में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप ज्वाइन हो सकते हो, वहाँ पे ऑल टोटल डिटेल्स देख सकते हो, चेक कर सकते हो लाइव प्रूफ के साथ। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।